Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Vodafone Idea FPO मतलब गाइस ये Vodafone Idea का जो है एफपीओ मतलब आज के दिन ओपन होने जा रहा है, जो कि 18,000 करोड़ का कंपनी का एफपीओ आज ओपन हो रही है। तो हम लोग जानेंगे क्या इस एफपीओ में अप्लाई करना चाहिए या फिर नहीं, इसके gmp अभी कितने चल रहे हैं, लिस्टिंग कितने मिलेंगे, अप्लाई करें या फिर अवॉइड, किस प्राइस पे इसका जो है एफपीओ लाया गया, हम लोग इन सभी पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस देखिए जो आई एफ पी ओ है 18 अप्रैल मतलब आज के दिन ओपन होने जा रहा है और ट्वेंटी सेकेंड अप्रैल को क्लोज किया जाएगा, मतलब थ्री डे मतलब कि एफ पी ओ है और ये 18,000 करोड़ का book build issue ipo और ये फुल्ली फ्रेश इशू किया जा रहा है, मतलब 1636.36 करोड़ शेयर्स का फुल्ली फ्रेश इशू किया जा रहा है। बल्कि ये कंपनी कह सकते हैं एक तरह से यूटिलाइज करेगी फंड्स का, कंपनी के ऊपर जो है यूटिलाइज किया जाएगा और कहाँ कहाँ यूटिलाइज करेगी गाइस वो मैं आपको आगे बताऊंगा। अलॉटमेंट डेट फाइनलाइज किया गया ट्वेंटी थर्ड अप्रैल का। बीएसई एनएसई दोनों में लिस्टेड होगा क्योंकि लिस्टेड ऑलरेडी है, जो एफपीओ ये लिस्टेड होगा बीएसई एनएसई पे। ट्वेंटी फाइव अप्रैल का लिस्टिंग डेट रखा गया। Ten to eleven rupees per share की प्राइस बैंड है और ट्वेल्व हंड्रेड नाइन्टी एट शेयर्स की लॉट साइज है। Axis Capital Limited, Jefferies India Private Limited, SBI Capital Market इसके लीड मैनेजर है। लिंक इन टाइम इसके रजिस्ट्रार है। और अगर हम बात करेंगे जो ऑफर जो दिया गया है क्यूआईबी को फिफ्टी परसेंट जिसमें एंकर इन्वेस्टर इंक्लूड है, एचएनआई को फिफ्टीन परसेंट के रिटेल को थर्टी फाइव परसेंट को ऑफर दी गई है। एंकर इन्वेस्टर से फिफ्टी फोर हंड्रेड करोड़ का फंड रेज कर चुका है। और अगर हम कंपनी के प्रमोटर की बात करेंगे तो Kumar Mangalam Birla, Hindalco Industries, Grasim Industries, Birla TMT Holdings Private Limited, Vodafone International Holdings, BV और Al Amin Investment, Asian Telecommunication Investment Mauritius Limited हो गया, CCII Mauritius Inclusive, Euro Pacific Securities, Vodafone Telecommunications India Limited, Mobil West और Prime Metals, Trans Crystal Limited, Omega Telecom Holdings Private Limited और उषा मार्टिन टेलीमैटिक्स लिमिटेड इसके प्रमोटर है। प्री इशू होल्डिंग 48.75% का है और जब ये एफपीओ लिस्टेड होगा इसके बाद प्रमोटर की होल्डिंग 36.87% की देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे अगर हम बात करें बिजनेस का तो 1995 के मार्च में इनकॉर्पोरेट किया गया था, जो कि टेलीकम्युनिकेशन सर्विस प्रोवाइडर है इंडिया में और voice data value added services जो कि two G, three G, four G technologies में जैसे शॉर्ट मैसेजिंग हो गया, डिजिटल सर्विसेज, एंटरप्राइज और कंज्यूमर्स के लिए प्रोवाइड करता है। इकतीस दिसंबर के अकॉर्डिंग two hundred twenty three million subscribers company पास आ चुके थे, अचीव कर चुका था और सब्सक्राइबर देखने को मिला था। मार्केट शेयर अराउंड 19.3% का मार्केट शेयर कवर कर रही है। इसका नेटवर्क कैरिड जो है, नेटवर्क जो है 401 बिलियन वॉइस मिनट्स और 6004 बिलियन एमबी ऑफ डेटा जो है कैरी कर चुका है। और अगर हम बात करें इस कंपनी जो है इकतीस दिसंबर के अकॉर्डिंग ही mobile and fixed service services भी जो ऑफर करता है 300 मिलियन से भी ज़्यादा कस्टमर्स को लगभग 17 कंट्रीज़ में। और इसके पास इंटरनेट ऑफ थिंग्स कोलैबोरेशन भी कर चुका है नेटवर्क के साथ 45 कंट्रीज़ में, अदर कंट्रीज़ में, और internet of things platform in world में जो सो मतलब कि जो सो कोलैबोरेशन कर चुकी है। स्ट्रॉन्ग ब्रांड के अंडर ऑपरेट कर रही है, लगभग थ्री डेकेड्स का एक्सपीरियंस है वोडाफोन और आइडिया से, दोनों से मतलब कि जो है एक्सपीरियंस है। टोटल इनकम जो है 23 में four forty two thousand four hundred eighty eight crore का रेवेन्यू जनरेट किया था। और अगर हम बात करें इस कंपनी के 31 दिसंबर के अकॉर्डिंग ही लगभग one lakhs eighty three thousand four hundred tower locations है इंडिया में जो कि अराउंड ऑपरेट कर रही है, जो कि ब्रॉडबैंड सर्विसेज भी जो है प्रोवाइड करता है around four lakhs thirty eight thousand nine hundred units का, जो कि कवर कर रही है around more than a billion people को कवर कर रही है। मर्जर भी देखने को मिला, इंक्रीज किया है फोर जी पॉपुलेशन कवरेज में मर्जर भी हुआ है जो कि 1.18 बिलियन से 1 बिलियन तक को देखने को मिल रही है, मतलब कि 1.18 बिलियन से 1 बिलियन तक जो है सो population four G population coverage increase किया है इस मर्जर के बाद। और यहाँ पे 2300 से ब्रांडेड अर्बन स्टोर से इंडिया में हो चुका है, जो कि लगभग 95% ऑफ ऑल डिस्ट्रिक्ट्स को कवर कर रही है। इसमें इंक्लूड है ओन और फ्रेंचाइजी ओन्ड स्टोर्स है कंपनी के पास। और यहाँ पे 12,598 इंडिविजुअल एम्प्लॉयड है, इसके अभी सभी ऑपरेशंस में काम कर रही है। और अगर हम बात करें इस कंपनी को फिनेंशियल का, तो 21 में 42,126.4 करोड़ का रेवेन्यू है, लॉसेस है 44,233 करोड़ का। 22 में 38,644.9 करोड़ का रेवेन्यू है, 28,245.4 करोड़ का लॉसेस है। 23 में 42,488.5 करोड़ का रेवेन्यू है, 29 और 29.29,301 करोड़ का लॉसेस है। नाइन मंथ्स ट्वेंटी फोर में thirty two thousand one hundred twenty five point six crore का रेवेन्यू है, twenty three thousand five hundred sixty three point eight crore का लॉसेस है। गाइस यहाँ फिनेंशियल अगर देखा जाए ना तो कंपनी का जो रेवेन्यू है ट्वेंटी टू में बहुत ज़्यादा इंपैक्ट पड़ा था कोविड पीरियड के टाइम में, लेकिन लॉसेस रिकवर किया था। लेकिन ट्वेंटी थ्री में वापस से लॉसेस इंक्रीज किया, लेकिन रेवेन्यू भी इंक्रीज किया। और ट्वेंटी फोर में भी देखिए तो लॉसेस रिकवर करती हुई नजर आ रही है। देखिए लॉस मेकिंग कंपनी है, लेकिन फिर भी गाइस कंपनी लॉसेस रिकवर कर रहा है। और एक साल में कंपनी के शेयर्स में अराउंड देखा जाए तो 113% का ग्रोथ देखने को मिला है, बहुत प्रॉफिट देखने को मिला है, 113% की प्रॉफिट दे चुकी है। अभी कंपनी के शेयर्स अराउंड 12.95 रुपीज़ के आसपास ट्रेड कर रही है और 11 रुपीज़ का प्राइस बैंड है, अपर प्राइस बैंड। फिनेंशियल भी ठीक ठाक देखने को मिल रही है। और अगर हम इसके कुछ रिस्की पॉइंट की बात करें तो हाई वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट का नीड है, इंकर्ड सिग्निफिकेंट इंडेटनेस वगैरह बहुत ज़्यादा, और इसी कारण से कंपनी को लॉसेस वगैरह फेस कर रही है, डेट बहुत ज़्यादा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से, और इंटेंस कंपटीशन फेस कर रहा है क्योंकि मार्केट में दो टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर है जो कि बहुत ज़्यादा कंपटीशन दे रही है। एक है भारती एयरटेल जो कि ऑलरेडी लिस्टेड है, एक है रिलायंस जियो इन्फोकॉम जो कि ये अभी लिस्टेड नहीं है, ये सब्सिडरी है रिलायंस इंडस्ट्रीज़ का, जो कि जियो बहुत ज़्यादा जिसमें मतलब कि कॉम्पिटिशन फेस कर रही है। यहाँ पे कंपनी का सर्विस एरिया जो है महाराष्ट्र, गुजरात, मुंबई जैसे एरियाज में इसका सर्विसेज वगैरह दे रहा है, जो कि डिपेंडेंट है इस पर सिग्निफिकेंट प्रोपोर्शन ऑफ रेवेन्यू के लिए। और यहाँ पे मोबाइल टेलीकम्युनिकेशन इंडस्ट्री में जो मार्केट परसेंटेज है लगातार मतलब कि परसेंटेज के कारण का इंपैक्ट पड़ सकता है, अगर परसेंटेज डिक्रीज होता है गाइस तो कंपनी का बिजनेस को इंपैक्ट कर सकता है। अब बात करते हैं कि ये एफपीओ से कंपनी जो है ऑब्जेक्टिव क्या है। तो देखिए एफपीओ का ऑब्जेक्टिव है कंपनी जो है नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर के एक्सपेंशन के लिए इक्विपमेंट का परचेज करेगी, जिसमें कंपनी जो है नए फोर जी साइट्स का सेटअप करेगी और एग्जिस्टिंग फोर जी साइट्स का जो है और नए फोर जी साइट्स जो है इसके कैपेसिटी को एक्सपैंड करेगा और नए फाइव जी साइट्स का सेटअप करना चाह रही है, जो कि अभी फाइव जी जो है वोडाफोन आइडिया अभी फाइव जी लेकर नहीं आई, सिर्फ अभी टू जी, थ्री जी और फोर जी पे काम कर रही है। जियो और एयरटेल फाइव जी लेकर आ चुकी है और ये कंपनी अब फाइव जी में भी रोल आउट करना चाह रही है। और यहाँ पे कंपनी पर डेफर्ड पेमेंट्स बहुत ज़्यादा है, डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन की तरफ से जीएसटी वगैरह जो है सो इसके स्पेक्ट्रम के लिए डेफर्ड पेमेंट बहुत ज़्यादा है, जिसको पेमेंट करना है कंपनी को, जनरल कॉर्पोरेट पर्पस के लिए ipo लाया गया। और अगर हम इसके कुछ क्रूशियल पॉइंट्स की बात करें कि क्या इस ipo अप्लाई करना चाहिए आपने, देखिए इसमें बताया गया कोटक महिंद्रा बैंक की तरफ से ये एनालाइज किया गया फंड रेज जो कर रही है कंपनी, इससे वोडाफोन आइडिया की जो नियर टर्म कॉम्पिटिटिवनेस जो है, अगर हम फोर जी के पीयर्स वर्सेस में पीयर्स में अगर कंपैरिजन करें तो ये इंप्रूव करेगी। जिसमें यहाँ पे बताया गया प्रीवियस इशू जो है प्रेफरेंशियल इक्विटी प्रोमोटर्स का जो है 2080 करोड़ के लिए जो है वोडाफोन आइडिया ने अनाउंस किया एटीन थाउजेंड करोड़ का जो है सो एफ पी अनाउंस किया। इसमें ब्रोकरेज जो है बिलीव कर रहा है कि वोडाफोन आइडिया जो है फर्दर बैंक फंडिंग जो मिलेगा इसको, मतलब कि बैंक से जो फंडिंग वगैरह मिलेगा, इससे बैंक डेट जो कि अराउंड 4500 करोड़ तक का बैंक डेट जो है सो मतलब कि डिक्रीज करेगा, बैंक की जो डेट है उसको डिक्रीज करेगा। और अबाउट 70% ऑफ एफपीओ जो है ये प्रोसीड किया जाएगा वोडाफोन आइडिया के फोर जी कैपेसिटी को एक्सपैंड करने के लिए, जो कि फोर्टी पॉइंट के साइट्स मतलब फोर्टी पॉइंट एट थाउजेंड साइट्स है जिससे एक्सपैंड करेगी फोर जी कवरेज का ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड साइट्स जो कि देखने को मिलेगा। और रोल आउट करेगा फाइव जी में जो कि ट्वेंटी टू थाउजेंड साइट्स भी कवर करेगी। और ब्रोकरेज का मानना है कि मोर फोर जी कवरेज जो है इसके short term four G market share के जो लॉस हो रही है इसको हॉल्ट करने में कंट्रीब्यूशन दे सकती है, मतलब कि इसको रोक सकती है। और वोडाफोन आइडिया सेकंड पॉइंट क्या बताया गया कि वोडाफोन आइडिया जो है ये मार्केट शेयर को जो है सो लार्जर पीयर्स जो है अभी भारती एयरटेल और रिलायंस जियो इसके कंपैरिजन में जो है वोडाफोन जो है ये मार्केट शेयर को वापस से जो है सो गेन करेगी इस फंड रेज करने से। और ये जो टॉल आस्क वगैरह में जो है स्टिल रिमेन रहेगा जी। और इसमें अगर देखिए बात करें तो इनसफिशिएंट नेटवर्क स्पेंडिंग के कारण गाइज कंपनी अराउंड 19% ऑफ मार्केट शेयर जो है सो लॉस्ट हो चुका है, खो चुकी है जब से मर्जर हुआ। वोडाफोन और आइडिया के बीच जब से मर्जर हुआ 19% मार्केट शेयर जो है सो लॉस हो चुका है। और सब मार्केट शेयर लॉसेज जो है एंटिसिपेटेड है ऑन एनालिस्ट है जो कि एंटिसिपेट कर रही है वोडाफोन आइडिया को, जो कि फोर जी नेटवर्क कवरेज गैप को क्लोज करेगा, जो कवरेज है गैप जो है उसको क्लोज करेगी। और डिफरेंस जो है फाइव जी कवरेज में अगर हम कंपैरिजन करें लार्जर काउंटर पार्ट जो कि भारती एयरटेल और रिलायंस के बीच का जो अगर हम लोग कंपैरिजन करें तो ये अभी सब्सटैंशियल देखने को मिल रहा है, जो कि कोटक इंस्टीट्यूशनल इक्विटीज जो है सो बिलीव कर रही है कि भारती और आर जियो है, मतलब कि भारती एयरटेल और रिलायंस जियो जो है ये मतलब कि अभी तक वो, मतलब कि कोई भी सिग्निफिकेंट मार्केट शेयर जब से कंपनी का कॉम्पिटिटर आया है यहाँ पे फ्यूचर्स यहाँ पे देखिएगा तो कॉम्पिटिटर जब से हुआ है मार्केट शेयर में कोई भी जो सो सिग्निफिकेंट एक्वायर अभी तक नहीं किया है भारतीय एयरटेल और रिलायंस जियो। और इसलिए गाइस कंपनी को जो सो फ्यूचर में प्राइसिंग राइज, अगर इसलिए प्राइसिंग राइज को लेकर जो है सो एक प्रॉब्लम आ सकती है। मतलब कि एक तरह से अगर समझिए तो वोडाफोन आइडिया ही एक जो कंपनी है, भले ये लॉस है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से इसको इनिशिएटिव्स मिल सकता है, इंसेंटिव्स वगैरह मिल सकती है, क्योंकि देखिए मार्केट में अभी तीन ही कंपनीज है, वोडाफोन आइडिया, रिलायंस जियो और भारती एयरटेल। ये तीन कंपनीज अगर वोडाफोन आइडिया बंद हो जाती है गाइस, अगर मान लीजिए मान लीजिए कि अगर ये बंद हो जाती है कंपनी, तो गाइस वोडाफोन और ये रिलायंस जियो और भारती एयरटेल को एक मतलब मौका मिल जाएगा, एक चांस मिल जाएगा कंपनी के जो टैरिफ प्लान जो होता है उसको इंक्रीज करने, जिससे कंज्यूमर्स को इंपैक्ट पड़ सकता है। लेकिन वोडाफोन आइडिया को इसलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जैसे इसको बंद नहीं करेगी, इसमें कोई ना कोई मतलब कि रिवॉल्यूशन वगैरह लेके आ सकती है। तो इसलिए गाइस यहाँ पे कह सकते हैं कि कंपनी जो है कस्टमर एक्विजिशन पर बहुत ज़्यादा आउटस्पेंड करेगी, फ्यूचर प्राइसिंग राइज का जो है सो थोड़ा सा एक रोक लगा सकती है। और यहाँ पे पोटेंशियल लार्ज डाइल्यूशन किया जा रहा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पर, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इक्विटी पर, जो कि कन्वर्जन किया जा रहा है लिमिट अपसाइड फॉर माइनॉरिटी के लिए। मतलब कि वोडाफोन आइडिया जो है ये ओज है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पर, ओज है 2.1 ट्रिलियन रुपीस का जो है सो लोन है, और मोस्ट ऑफ विच जो है सो ये प्लेस किया गया है मोराटोरियम के अंडर, जबकि फर्स्ट हाफ 26 के डेटा के तक जो है सो किया जाएगा और रिपेमेंट किया जाएगा फर्म का, जो कि 29,100 करोड़ का जो टोटल फंड जो है, मतलब कि पेमेंट जो है ये किया जाएगा सेकंड हाफ 26 तक, और 43,000 करोड़ का जो पेमेंट होगा 27 से 31 तक जो है सो पेमेंट किया जाएगा, जिससे कंपनी का जो फिनांस है ये इंप्रूव करेगा, इसके फंड रेजिंग जो है सो ये इंप्रूव करेगी, टैरिफ इंक्रीज को पॉसिबल कर सकता है। और यहाँ पे कह सकते हैं एक तरह से गाइस एक पॉजिटिव साइन है कंपनी की ओर से कि फ्यूचर में कंपनी जो है सो बहुत अच्छी परफॉर्म कर सकती है। अब बात करते हैं कि इसके gmp कितने चल रहे हैं। देखिए 1.5 रुपीज़ का gmp चल रहा है, 12.5 पे लिस्टिंग हो रही है, 13.64% की लिस्टिंग गेन मिलने के चांस है। तो अगर आप इसको मीडियम टू लॉन्ग टर्म के लिए, मतलब लॉन्ग टर्म पाँच से दस साल के लिए होल्ड करना चाहते हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जब तक इसका डेट कम नहीं होंगे गाइस तब तक इस कंपनी में थोड़ा सा इंपैक्ट पड़ेगा, लॉसेस वगैरह फेस कर सकती है। लेकिन कंपनी पर क्योंकि डेट बहुत ज़्यादा है, two lakh three thousand four hundred twenty five crore का भी रिसेंट डेट इसका देखने को मिल रहा है। तो गाइज आप इसको अप्लाई कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए, मीडियम टर्म के लिए। लिस्टिंग गेन के लिए गाइज मैं कहूँगा आप वेट कीजिए, इसमें सब्सक्रिप्शन कैसा होता है देखने को मिलेगा, उसके अकॉर्डिंग ही आप इसमें अप्लाई कीजिएगा। अगर सब्सक्रिप्शन अच्छी होती है गाइस तो लिस्टिंग भी अच्छी मिलेगी, लेकिन अभी के सिनेरियो के अकॉर्डिंग आप वेट कीजिए, इसके ipo के fpo के परफॉर्मेंस को देखिए। लेकिन आप लॉन्ग टर्म में अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।